हेई वाट इसब टिकी गाईज मिस्टर एंड्रोइड कस्टमाइजर इस हीर तो दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ की कैसे आवेस 11 का कंट्रोल सेंटर इंस्टोल कर सकते अपने कोई भी एंड्रोइड डिवाइस में वह भी भी भीना रूट के तो वीडियो को जल्दे से स्टार्ट करता है तो गाईज आपको एक एप्लिकेशन इंस्टोल करने है प्ले स्टोर से जिसका नाम है iOS 11 कंट्रोल्स तो दो MP की सिर्फ एप्लिकेशन है और जैसे आप एप्लिकेशन को ओपन करोगे तो कुछ आपको टुटोरियल्स मिल जाएगे कि कैसे आपको इस एपको यूज करना है और कुछ पर्मिशन अलाओ करने पड़ेगी ठीक है तो बहुत ही सिंपल है और यूनीक है तो ट्राइ करते हैं तो जैसे मैं स्वाइप आप करता हूं तो आप देख सकते हैं यहां पे कंट्रोल पैनल आ गया है जो बिलकुल iOS 11 की तरह रखता है कुछ-कुछ पर पूरा नहीं लगी है क्योंकि मैंने iOS 11 देखा है उसमें थोड़ा अलग है और हम टायल को एड़ भी कर सकते हैं बट यहां पर आपको सिंपली एक कंट्रोल सेंटर तो मिलता है जैसे iOS 11 में आपने देखा होगा और जो कंट्रोल सेंटर है वह बहुत ही बढ़िया वर्क करते हैं जै ज देहा रहा हूँ और स्लो कर रहा हूँ और बड़ा रहा हूँ तो आप देख सकते हैं यहां पर जैसे वा बड़न करता है मैंने इस को देखा है इस एक धास्ट वा रिच मेड़िग कर रहे हैं और कहां पर भी लेड양 नहीं होता है कुछ भी आपको बाउन दीकता हैं मैं mayoría पर किया है तो आप देख सकते हैं यहां पर तो डिस्प्ले पूरी वर्क करें जैसे मैं यहां पर टॉर्च ओन कर रहा हूं तो पूरा वर्क हो रहा है और जैसे मैं यहां पर कैल्कुलेटर उपन किया है वह भी उपन हो जाता है और कैमेरा भी उपन हो जाता है तो जो पूरे कंट्रोल से वह डेफिनेटली वर्क करेंगे और अच्छे से वर्क करेंगे और कहीं पर भी आपको लैग नहीं मिलेगा और बहुत ही बड़ी अप्लिकेशन है आप भी इस अप्लिकेशन को इस्टॉल करके देखिए और आवस 11 का कंट्रोल पनल पने फोन में एंड्रोइड में उसकी कीजिये और आसा रखता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आएगा और वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दिजे शेर कर दिए बने फ्रेंज के साथ और ऐसे वीडियो देखना तो चैनल को सब्सक्राइब करना ठीके दोस्तों